हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सबका और एक नए वीडियो में, जहां पे हम डिस्कस कर रहे थे स्टैंडर्ड सिक्स का chapter number two components of food, और ये इसका तीसरा पार्ट है। तो बच्चों, इसके पहले वाले पार्ट या फिर पार्ट सेकंड में हम डिस्कस किए थे about carbohydrate and its taste और फैट एंड इट्स टेस्ट, और वो कौन से फूड में आपका प्रेजेंट रहता है, इस दोनों चीज के बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं आपका पार्ट टू में। तो जो लोग वो वीडियो नहीं देखे हो प्लीज उस वीडियो को देख लीजिए और इस वीडियो के साथ आप कंटिन्यू कीजिए। तो सेकेंड पार्ट में हम डिस्कस किए थे कि carbohydrate as well as the fat, ये ज्यादातर क्या कहते हैं, this are the energy giving food, energy giving food होते हैं। इन ये हम कंज्यूम करने से या फिर हमें इसको खाने से हमें क्या मिलता है, एनर्जी मिलता है। एक जो carbohydrates ये होता है ये हमें इंस्टेंट एनर्जी देता है, वेयर the fat हमें स्टोर्ड एनर्जी देता है, या फिर हम बोल सकते हैं ये हमारे फैट बॉडी में हमारा स्टोर होके रहता है और जब भी, भी हमें रिक्वायरमेंट रहता है ये एनर्जी प्रोवाइड करता है। सो, अभी हम देखने वाले हैं the food which generally help to growth, और जो फूड खाने से हम ग्रोथ करते हैं, अभी इसी के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो वो क्या होता है फ्रेंड? तो वो होता है protein. तो बच्चों, protein ही ये एक ऐसा फूड है जो हमारे बॉडी को ग्रोथ करवाता है, और we can say the protein are considered the body building food. Body building food, protein is known as the body building food, जो हमारे बॉडी को ग्रोथ करता है, रिपेयर करता है, हेल्प करता है। ये सब हमें कहां से मिलता है? आपका protein से मिलता है। क्या सिर्फ यही करता है, सिर्फ बॉडी बिल्डिंग करता है? नहीं बच्चों, ये और भी बहुत कुछ काम करता है। जैसे ले लो हमारा सेल का ग्रोथ हो गया, replacement of the old cell, जो हमारे पुराने सेल जो रहते हैं उसके अलावा उसको रिप्लेस करके नया सेल का ग्रो अप करना। इवन if जो बच्चे अभी ग्रोइंग स्टेज पे है, जैसे कि आप लोग ही ले लो, जैसे कि आप लोगों को ज्यादा से ज्यादा protein चाहिए, क्योंकि आप ग्रेजुअली या फिर कंटिन्यूअसली आप रैपिडली आप लोग बढ़ रहे हो, बहुत तेजी से आप लोग बढ़ रहे हो, तो आपको ज्यादा से ज्यादा protein चाहिए। जो बॉडी बिल्डर लोग रहते हैं वो लोग ज्यादा से ज्यादा protein खाते हैं ताकि उनका बॉडी एक अच्छा बॉडी उनका मेंटेन हो सके। इवन if कोई पेशेंट, पेशेंट मतलब कौन, अगर कोई मरीज अगर बुखार से अगर ठीक हुआ है या फिर उसका तबीयत खराब था और वो रिकवरी हो गया है, तो उसको भी protein दिया जाता है ताकि वो जल्दी से जल्दी रिकवर कर सके। इवन if जो प्रेग्नेंट वुमेन भी रहते हैं वो भी ज्यादा से ज्यादा protein खाते हैं ताकि उनका एक ओवरऑल डेवलप हो सके।
और भी मैं बताना चाहता हूं, जैसे कि हमारा बाल हो गए, नाखून, स्किन, मसल, ऑल these, ये सब कि हमारा protein से ही बने हुए रहते हैं। नॉट ओनली द ह्यूमन, हमारे बॉडी का ही नहीं, बट ऑल्सो प्लांट के भी कुछ पार्ट्स जो या फिर जो प्रोडक्ट रहते हैं ये भी आपके protein से बना हुआ रहता है। जैसे आप बात कर सकते हैं वूल, सिल्क, ये भी आपका protein से बना हुआ रहता है। तो हम क्या बोल सकते हैं, तो protein क्या होता है और कहां से मिलता है? तो सबसे पहला protein is the body building food हो गया। देन ये करता क्या है, ये हमारे बॉडी को ग्रोथ, रिपेयर करता है और we can say the body building food. ये बच्चों अच्छे से याद रखना, the protein are considered the body building food. ये क्या करता है, नॉर्मली हमें प्रोवाइड करता है। और कितना हमें चाहिए हमारा बॉडी के हिसाब से, 1 ग्राम पर किलोग्राम ऑफ बॉडी वेट के हिसाब से हमें चाहिए। तो ये कहां कहां से मिलता है, protein हमें कहां से मिलता है? ये हमें बोथ प्लांट से भी मिल सकता है as well as animal products, इन दोनों से हमें क्या protein मिल सकता है। जैसे प्लांट का अगर बात किए, ग्राम, मूंग, तूर दाल, बीन, पीस, ये सब आपका, इन सब में आपका protein रहता है। अगर एनिमल सोर्स का बात किया जाए, मीट, फिश, मिल्क, एग, ये सब कुछ आप क्या होता है, ये सब आपका protein रहता है। बट एक बात याद रखना बच्चों कि जो protein which we get from the animals, जो हमें एनिमल सोर्स से मिलता है उसको हम एक गुड सोर्स ऑफ protein बोल के मानते हैं। क्यों? क्योंकि ये एनिमल सोर्स हमारे बॉडी में कंप्लीटली डाइजेस्ट होता है। इसका मतलब क्या होता है, ये हमारे बॉडी में फुल्ली यूटिलाइज्ड होता है, whereas the plant product did not. क्यों प्लांट प्रोडक्ट हमारे बॉडी में क्यों नहीं होते? क्योंकि हो सकता है प्लांट में कुछ आपका सेलुलोज का कुछ पार्ट रहते हैं प्लांट्स, तो प्लांट में से क्या होता है, आधे से ज्यादा हमारा वेस्ट हो जाता है या फिर हमारे बॉडी से रिलीज हो जाता है। बट फुल्ली यूटिलाइज क्या होता है हम लोगों का एनिमल प्रोडक्ट। इसीलिए एनिमल प्रोडक्ट को ही माना गया है the best source of protein. तो protein के बारे में एक और चीज है बच्चों, जो है आपका क्या, protein can not be store in our body. Protein हमारे बॉडी में कभी भी स्टोर होके नहीं रह सकता। अगर इन सपोज हमारे बॉडी में एक्सेस protein हो जाता है, वो आपका ब्रेकडाउन हो जाते हैं and remove through our excretion, और हम लोग यूरिन से हो ये ज्यादा से ज्यादा एक्सक्रेट हो जाते हैं। Protein हमारे बॉडी में कभी भी स्टोर होके नहीं रहता, क्योंकि इसका काम ही होता है रिपेयर करना, और उसके बाद आपका जब भी काम खत्म हो जाए वो एक्सक्रेट हो जाते हैं। तो हमें पता कैसे चलेगा कि एक पर्टिकुलर फूड में protein प्रेजेंट है बोल के? जैसे हम लोग carbohydrate का टेस्ट किए थे, फूड का भी टेस्ट किए थे, अभी हम देखते हैं कि protein का टेस्ट हम कैसे कर सकते हैं, एक पर्टिकुलर फूड में कैसे प्रेजेंट होता है protein. तो इसके टेस्ट के लिए हमें क्या-क्या चाहिए? हमें चाहिए सबसे पहले एक कॉपर सल्फेट, जिसको हम जनरली कहते हैं C U S O four, C U S O four, और एक कॉस्टिक सोडा जिसको we generally call the sodium hydroxide N A O H। ये दोनों हमें चाहिए। तो क्या करेंगे, वही सेम चीज हम एक टेस्ट ट्यूब लेंगे, उसी टेस्ट ट्यूब में हम जनरली क्या करेंगे, चाहे आपका प्लांट का ही प्रोडक्ट ले लो या फिर एनिमल का प्रोडक्ट ले लो, इसको सबसे पहले वी मैश द फूड, हम इसको बहुत छोटे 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 पार्ट में या फिर हम लोग एक तरह से चूना कर देंगे। चूरा करने के बाद हम क्या करेंगे, यहां पे कॉपर सल्फेट टू ड्रॉप्स, दो ड्रॉप्स कॉपर सल्फेट यहां पे डालेंगे and ten drops of NaOH, दस ड्रॉप हम किसका डालेंगे, NaOH का हम टेन ड्रॉप्स यहाँ पे यूज करेंगे और इसको बिना हिलाए डुलाए ऐसे ही छोड़ देंगे। कुछ टाइम के बाद हम देखेंगे कि इसका कलर वायलेट हो गया है और यही हमारा प्रूफ है। अगर इसका कलर वायलेट बन जाता है तो उसी पर्टिकुलर फूड में protein प्रेजेंट है। अगर वायलेट कलर को छोड़ के अगर कुछ और कलर अगर बनता है तो वो आपका protein नहीं है। तो ये था all about the protein. Protein क्या, protein बॉडी बिल्डिंग फूड होते हैं, ये रिपेयर एंड ग्रोथ में हेल्प करते हैं। और इसको टेस्ट कैसे करेंगे, copper sulphate and sodium hydroxide को अगर हम मिलाते हैं और उसका कलर वायलेट होता है, then we consider the food is consist of protein, इसी फूड में protein है बोल के। अभी हम डिस्कस करते हैं किसके बारे में, हम कुछ ऐसे सोर्स के बारे में डिस्कस करते हैं जो हमारे बॉडी के लिए बहुत ही कम से कम जरूरत होता है बट वो नेसेसरी होते हैं। और वो क्या होता है, जैसे मैं पहले भी बताया था, द vitamins. Vitamins ये हमारे बॉडी के लिए बहुत ही लेस क्वांटिटी में चाहिए, बट ये क्या करते हैं, हमारे बोन को, आईज को, टीथ को, दांतों के मसूड़े को, ये जो कुछ भी रहता है ये एक हेल्दी बनाने के लिए हेल्प करते हैं, ये उसको मेंटेन करते हैं। इसीलिए इनको प्रोटेक्टिव फूड भी कहा जाता है, क्योंकि ये हमें डिजीज से भी प्रोटेक्ट करते हैं। हमारा इम्यूनिटी सिस्टम या फिर जिसको हम लोग बीमारी से लड़ने की ताकत जो कहते हैं, इनको भी ये बिल्डअप करवाते हैं। तो that's why they are known as the protective food. The vitamins are known as the protective food because they protect us from various disease. हमें बहुत सारे डिजीज से बचाते हैं, एज वेल एज हमारे आंख, हमारे बोन, टीथ, गम्स को ये हेल्दी रखते हैं। तो ये कहां कहां पे प्रेजेंट रहता है, या फिर vitamins का भी कुछ कुछ टाइप्स होता है। Vitamins कैसे प्रेजेंट रहता है, कहां पे प्रेजेंट रहता है, तो vitamins आपका विटामिन ए रहता है, जो आपका पपाया, कैरेट, मैंगो, इन सब में विटामिन ए रहता है।
Vitamins बी जैसे आपका व्हीट, राइस, लीवर, इन सब में विटामिन बी प्रेजेंट रहता है। विटामिन सी का बात किया जाए तो टमाटर, ऑरेंज, जितने भी आपका खट्टा जो कुछ भी टेस्ट आता है इन सब में विटामिन सी प्रेजेंट रहता है। देन विटामिन डी ये प्रेजेंट रहता है आपका मिल्क में, बटर में, फिश में, इन सब में विटामिन प्रेजेंट रहता है। ये लेस क्वांटिटी में चाहिए हमारे बॉडी को, ये लेस क्वांटिटी में चाहिए, बट ये अगर नहीं खाते हैं तो हमें उनसे डेफिशिएंसी डिजीज भी होने का चांसेस बहुत कुछ रहता है। ये और इसको प्रोटेक्टिव फूड भी कहा जाता है। देन नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं किसके बारे में, minerals के बारे में। ये भी हमारे बॉडी के लिए बहुत ही वेरी लेस क्वांटिटी में चाहिए, तो ये तो प्रोटेक्ट करते हैं। Then what the minerals do, minerals क्या करते हैं? minerals हमारे बॉडी के बहुत सारे एक्टिविटीज को ये कंट्रोल करते हैं। जैसे मैं बताना चाहूं, जैसे हमारा हड्डी को या फिर बोन को स्ट्रेंथ करने में, हार्ट बीट, हमारा जो हार्ट बीट जो कंटिन्यूअसली आपका चलता रहता है ये ठीक से हो रहा है कि नहीं, ये भी minerals आपका मेंटेन करते हैं। क्या हमारे बॉडी में हार्मोन्स कौन से टाइम पे क्या चेंजेस होने वाला है, कौन से एज पे हमारा मूछे निकलने वाले हैं, कौन से एज पे हम बड़े होंगे, किस एज में हमारा हाइट बढ़ेगा, ये सब कंट्रोल कौन करता है? का minerals करते हैं। सो minerals क्या होता है, ये भी हमारे बॉडी के लिए स्मॉल क्वांटिटी में चाहिए, और ये क्या करता है, जैसे स्ट्रॉन्ग बोन बनाने में, हमारे हार्ट बीट को मेंटेन करने में, हड्डी को या फिर हार्मोन्स को चेंज करने में ये बहुत हेल्प करता है। ये कहाँ कहाँ प्रेजेंट रहता है? कैल्शियम, पोटेशियम, आयोडीन, फास्फोरस, और इन सब का काम क्या होता है हम आगे चल के देखेंगे कि minerals क्या किसमें हेल्प करते हैं, सोडियम किसमें हेल्प होता है, कैल्शियम किसमें हेल्प होता है, पोटेशियम, आयोडीन क्या क्या होता है, और ये अगर हमारे बॉडी में अगर प्रेजेंट नहीं रहेंगे तो हमें क्या क्या हो सकता है, क्या क्या प्रॉब्लम हो सकता है, ये सब हम बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो बच्चों समझ में आया तो नेक्स्ट पार्ट में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।